हम लोग बात करने जा रहे हैं कि आवश्यक सूचना पे आज अब सारी वैकेंसी रुकेगी। अगर इस तारीख से पहले सब कुछ नहीं कर लिया गया तो सबको झेलना होगा। इस तरह का न्यूज़ Social media पे काफ़ी चल रहा है, सोचा आपके सामने पेश कर दूं, उसकी सत्यता के बारे में बात कर लूँ। सबसे पहले सारी वैकेंसीज के बारे में बात करते हैं। सारी वैकेंसी आखिर रुकेगी क्यों? आप समझ सकते हैं कि चुनाव आ रहा है और चुनाव से पहले लग जाती है आचार संहिता, और आचार संहिता कब से लग रहा है और कब से चुनाव होगा इसके बारे में बात करेंगे। क्योंकि जो भी वैकेंसी चल रही होती है या जो भी वैकेंसी नई निकलने होती है, सब कुछ आचार संहिता से प्रभावित होती है। तो सबसे पहले आचार संहिता के बारे में जानते हैं और उसके बारे में बात करते हैं। फरवरी में हो सकता है विधानसभा चुनाव। अगर फरवरी में विधानसभा चुनाव होता है तो ये फरवरी और मार्च दोनों ले बीतेगा, ठीक है, यानी कि दो महीने। और जनवरी में आचार संहिता लगी जानी है, यानी कि देख सकते हैं अंदाज़ा लगाया है विशेषज्ञों ने कि 10 जनवरी तक आचार संहिता लग सकती है, ठीक है, लगेगी ये नहीं है, लग सकती है। अगर 10 जनवरी तक लग जाती है तो आप समझ सकते हैं अभी दिसंबर बीतने में बहुत दिन नहीं है, दिसंबर बीत जाएगा और दिसंबर में ही, इसी दिसंबर में सारी प्रक्रियाएं चल रही हैं, चुनाव से संबंधित जो भी कार्यप्रणालियाँ होती हैं सब जारी हैं और कहीं ना कहीं वैकेंसीज में जिनको बिजी होना चाहिए वो जा कर के चुनाव में बिजी हो जाएंगे। तो एक तरह से दिसंबर वो निकाल देंगे, जनवरी में लगी जाना आचार संहिता, फिर फरवरी और मार्च में चुनाव होना और उसका रिजल्ट आना, ठीक है, मार्च के लास्ट तक, या हो सकता है मार्च के सेकेंड या थर्ड वीक तक हो सकता है चुनाव का रिजल्ट आ जाए। फिर आप समझ सकते हैं अगर नई गवर्नमेंट आती है तो पुरानी जितनी वैकेंसीज है सबको जांच के दायरे में भेज देती है या ज़्यादा को कैंसिल ही कर देती है। जो भी सरकारें आई हैं लगभग लगभग यही करती आई हैं। अगर फिर वही गवर्नमेंट बनती है तो फिर इस प्रक्रिया को आगे भी बढ़ा सकती है, रोक भी सकती है, क्योंकि आपको पता होगा 2017 में जब इस वर्तमान मुख्यमंत्री ने अपना जीता था तो उसके बाद से 2021 में जाकर के ये सारी वैकेंसी जो है फटाफट सब निकल रही हैं स्पीड से, ठीक है। 18, 19, 20 मतलब स्पीड उतना तेज़ नहीं पकड़ा था, लेकिन 2021 में आपको पता होगा जितनी वैकेंसी 2020 और 21 के बीच निकली हैं, 20 लास्ट और 21 में स्पेशली स्पेशली इधर चार पाँच छः महीनों में जितनी वैकेंसी आई हैं उतनी कभी नहीं आई होंगी। तो ये चुनाव में हमेशा होता रहता है, जो भी गवर्नमेंट आती है लगभग लगभग यही करती है, जब चुनाव लगभग नज़दीक आ जाता है तब वो जाकर के सारी वैकेंसीज निकाल देती है। तो इस तरह से आपका जनवरी और फरवरी, मार्च, ये तीन महीने तो ऐसे ऐसे चला जाएगा। इससे आप ऐसे समझ सकते हैं कि अगर आचार संहिता 10 तारीख को लग जाता है तो एक तरह से जनवरी, फरवरी, मार्च तीन महीना खाली हो जाएगा। और ऐसे में जितनी भी आगे आने वाली वैकेंसीज हैं, जितने आगे आने वाली परीक्षाएं हैं, सब सब पे रुकावट का काम करेगा, क्योंकि आचार संहिता में लगभग लगभग कोई नया काम नहीं होता है। जो पहले से चला आ रहा है उसी को किसी तरह जल्दी जल्दी निपटा करके और उसको ही स्टॉप कर दिया जाता है। ऐसे आप समझ सकते हैं जितनी भी वैकेंसी लटकी हुई हैं, जिनकी अभी नियुक्ति होनी है, कुछ लोगों का भी काउंसलिंग होना है, कुछ लोगों का भी रिजल्ट आना है, अगर इसी जनवरी के पहले पहले आ गया तो ठीक, नहीं तो आप समझ लीजिए कि नई गवर्नमेंट जो भी आएगी वो अपने हिसाब से फिर नए शुरू नए तरीके से शुरू करेगी। ऐसा नहीं है कि जहाँ से है वहीं से रिज्यूम कर दिया, ये उसके ऊपर है।
लेकिन मैक्सिमम चांस है फिर से स्टार्ट करते हैं और फिर से वही दो तीन साल वेट करेंगे, लटकाए रहेंगे और फिर जब चुनाव आएगा फिर आप समझ सकते हैं 2022 के बाद फिर कब आएगा चुनाव, तो फिर चार पाँच साल आपको वेट करना पड़ेगा। इस समय Social media पे भी चल रहा है कि जो यूपीएसआई की वैकेंसी है, आप देख सकते हैं यूपीएसआई की वैकेंसी को निरस्त करने की मांग है। ऐसा क्यों है? आपको पता होगा 160, इसमें 160 प्राप्त करना था, मैक्सिमम पूर्णांक था, जिसमें कैंडिडेट ने क्या करा है, 155, 155 तक कर दिया है। कुछ ने तो हद ही कर दिया, 160 में 160 कर दिया है। ऐसे में आप समझ सकते हैं इस वैकेंसी को निरस्त करने की मांग क्यों चल रही है। फिलहाल वैकेंसी ना निरस्त करके ऐसा कर, ऐसा किया जा सकता है, इसमें जो लोग ज़्यादा नंबर पाए हैं, आई थिंक 140 प्लस पाए हैं, 145 पाए हैं, ऐसे लोगों की जांच करके बाहर कर देनी चाहिए। क्योंकि मान लीजिए अगर 140 प्लस अगर पाए हुए लोग 500 हैं या 600 हैं, 1000 भी मान लीजिए, ठीक है, तो 9000 के आसपास वैकेंसी है, ठीक है, 9000 से प्लस ही है, 10000 नहीं है पूरी। अगर इसमें 8000 भी अगर सही सही लोग अगर इसमें रिक्रूट होते हैं तो भी काफ़ी बढ़िया रहेगा। लेकिन इसकी क्या गारंटी है 500, 600 या 1000 ही हो। ऐसा भी हो सकता है नकल करने वाले 10 के 10,000 हों, ऐसा भी हो सकता है वैकेंसी ज़्यादा नकल वाल, नकल वाले ही हों, क्योंकि लाखों में कई लाख कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट किए थे। तो ऐसे में तो उनको तो मौका ही नहीं मिलेगा जो पढ़ने वाले हैं, जितने पैसे वाले हैं या जिन्होंने नकल कराया। Social media पे काफ़ी चला भी था। तो इस तरह की बातों को देखते हुए अभ्यर्थियों ने मांग करी है कि इस वैकेंसी को निरस्त कर दिया जाए, ठीक है। और इसके पीछे एक नेगेटिव पॉइंट भी है, अगर इस वैकेंसी को निरस्त किया जाता है, आप समझ सकते हैं 2016 में वैकेंसी आई थी यूपीएसआई की, उसके बाद कोई वैकेंसी नहीं आई, ये जस्ट आई है 2021 वाली, ठीक है, जो अभी एग्जाम हुआ है। तो इस बीच में चार साल के बाद एक वैकेंसी आती है, आप समझ सकते हैं कि इस वैकेंसी को भी पूरा नहीं किया गया, अभ्यर्थी ट्रेनिंग में थे और उन्हें घर बैठा दिया गया, ठीक है, तो अभी इनकी ज्वाइनिंग नहीं हो पाई। तो ये लोग भी इसको भरे हुए हैं 2021 वाला, इसमें ये लोग भी शामिल हैं, घर बैठे हैं, इनका कोर्ट में मामला चली उली रहा है, ठीक है। 2021 के बाद यदि इस वैकेंसी पर रोक लगती है, निरस्त होती है, तो आप मान के चलिए दो हज़ार चार पाँच साल तो फिर गया ही गया, ऐसे ही ऐसे फिर चलता रहेगा। तो ऐसे सारी वैकेंसी जो है लटकी रहती हैं। तो टीचर की बात करें, सारी वैकेंसीज की बात करें, किसी भी वैकेंसी की बात करें, सब कहीं ना कहीं लटक ही जाती हैं। इस चुनाव के समय या चुनाव जैसे ही होता है तुरंत ही सारी वैकेंसीज पर रोक लग जाती है चुनाव होने के बाद। ऐसा क्यों? जो जीतता है वो सोचता है कि लास्ट में जब हमारे जाने का समय होगा सब वैकेंसी एक ही साथ शुरू कर देंगे या बीच में एक आध दो तीन निकाल देंगे। आपको पता होगा संतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती की मांग भी अभ्यर्थी कर रहे हैं, वहाँ क्या क्या चल रहा है, लोग लाठियाँ खा रहे हैं, सर फूट रहा है। क्यों? संतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे हैं, बस वो चाह रहे हैं कि वैकेंसी निकल जाए। देखिए ऐसे कैंडिडेट जो वहाँ पे जाके मांग कर रहे हैं, जो ये चाह रहे हैं किसी तरह से वैकेंसी निकल जाए, क्योंकि आचार संहिता के पहले अगर निकल जाती है वैकेंसी तब तो उस पर अभ्यर्थी मांग कर सकेंगे, हाँ इसकी परीक्षा कराइए, इसका रिजल्ट निकालिए। जब वैकेंसी नहीं निकलेगी तो क्या करेंगे।
देख सकते हैं एक कैंडिडेट के साथ कैसा बर्ताव किया जा रहा है। एक कैंडिडेट जो मांग कर रहा है वैकेंसी निकालो, वहाँ जाकर किसी तरह का लूटपाट नहीं है, किसी तरह का कोई गलत काम नहीं हो रहा है। एक अध्यापक, एक भावी अध्यापक जाकर के एक मांग कर रहा है कि हमको भी मौका दिया जाए, ठीक है। तो देखिए किस तरह से उनको आ, मौका मांगने में इन लोगों को मौका मिल गया है और किस तरह कैंडिडेट को पकड़ रहे हैं, टीचर को पकड़ रहे हैं। जिस जिस पढ़ाए हुए टीचर के द्वारा ये लोग आगे बढ़े हैं, ये लोग जॉब पाए हैं, जो लोग भी इनको पकड़ रहे हैं या जो लोग भी आदेश दे रहे हैं इस तरह का व्यवहार करने के लिए, वो खुद सोच सकते हैं कि कितना घिनौना काम है ये सब करना। तो फिलहाल वैकेंसीज़ पर इसीलिए रोक लग जाती है क्योंकि जैसे जीतते हैं उन्हें याद भूल जाता है कि हम जीत गए हैं, उन्हें ये लगता है कि हम सब कुछ जीत लिए हैं। तो आप समझ सकते हैं दस तारीख के पहले पहले ये सब कुछ क्लियर हुआ तो ठीक, नहीं तो फिर बहुत दिक्कत होने वाली है। तो आप सभी लोग मांग कर सकते हैं, Twitter के जरिए मांग कर सकते हैं या किसी भी प्लेटफॉर्म के जरिए मांग कर सकते हैं गवर्नमेंट से। सब लोग एक होकर के जो भी Social media पे लोग कैंपेन चला रहे हैं उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और उसमें मांग करिए कि हम लोग की वैकेंसी फटाफट जारी करें। जो लोग शिक्षक भर्ती से हों या जो भी अब वैकेंसी से जुड़े हों, जिस भी क्षेत्र से जुड़े हों, अपनी अपनी मांग स्टार्ट करिए, क्योंकि यही समय है, यही समय है चुनाव का समय कि गवर्नमेंट जो है आपकी बात मानेगी, ठीक है। जितना प्रेशर मचाएंगे उतना ही सरकार का निगाह आप पे जाएगा। जब आप कुछ बोलेंगे नहीं तो निगाह ही नहीं जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये मैसेज था, सोचा मैं आपको चैनल के माध्यम से दूँ। फिलहाल कुछ और पूछना हो, कहना हो, कमेंट बॉक्स में कहिएगा। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।